हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको divorce पर कुछ जानकारी देने वाला हूं, इसके साथ साथ maintenance पर भी जानकारी देने वाला हूं। दूसरा, divorce और maintenance यदि एक साथ दोनों केस चलते हैं तो ऐसे में आपको क्या राहत मिल सकती है maintenance में, उसके बारे में भी आज के इस जजमेंट में आपको पूरी तरह से बताने वाला हूं। दोस्तों ये जजमेंट आप सभी लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा जिनके भी मैट्रिमोनियल मामले चल रहे हैं। और दूसरा, ये माननीय सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है तो अपने मामले की परिस्थितियां सेम होने पर आप इस जजमेंट को अपने मामले में भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आखिरी तक इस वीडियो में बने रहिएगा और यदि आपने अभी तक भी हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो kindly subscribe our channel and notification bell पर जरूर क्लिक कर लें ताकि जब भी हम ऐसी videos आप लोगों के लेके आएं तो उसकी जानकारी निरंतर और सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों इस पूरे मामले को पहले समझ लेते हैं। इस मामले में 1990 में दोनों पक्षकारों की शादी हुई थी। पति इसमें आर्मी में नौकरी करता था और वो अपनी पत्नी को अपने माता-पिता के पास छोड़ करके अपनी नौकरी पर चला गया। वो एक जॉइंट फैमिली थी जहां पर पति के जो बड़े भाई थे वो भी निवास करते थे। अब पति को पत्नी की एक बात पसंद नहीं थी कि जो पत्नी थी वो पति को ये कहती थी कि तुम अपनी नौकरी छोड़ के आ जाओ, उसके बाद मेरे मायके चलो, वहां पे चल के हम लोग साथ में रहेंगे। 1991 में जो पत्नी थी वो अपने मायके चली गई और उसने वहां से आने से मना कर दिया। अब जो भाई था और माता-पिता थे वो पत्नी को लेने के लिए उसके मायके में गए, लेकिन उसने फिर भी आने से मना कर दिया। फिर जो पति था उसने अपनी तरफ से एक नोटिस भेजा कि भाई वापस आ जाओ, साथ में रहते हैं और दोबारा से अपनी गृहस्थी को बसाते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो वापस नहीं आई। हार करके 1993 में जो पति था उसने अपनी तरफ से divorce का केस फाइल किया। यह केस दोस्तों पति ने डिसर्शन के ग्राउंड पे फाइल किया। अब जब पत्नी ने इस केस में अपना रिप्लाई दिया तो उसने उसमें सारे आरोप पति पर लगा दिए, लाइक वो इल ट्रीटमेंट करता है, पैसे की डिमांड करता है, स्कूटी मांगता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। खैर दोस्तों ये मामला चला और कोर्ट ने सारे मामले की परिस्थितियों को देखा और सारे मामले की परिस्थितियों को देखते हुए divorce की डिग्री पति के फेवर में ग्रांट कर दी। दोस्तों मीनवाइल जब यह केस चल रहा था पत्नी ने 125 crpc में maintenance के लिए भी केस फाइल किया था। अब दोस्तों पति को जो divorce मिला था वो डिसर्शन के ग्राउंड पे मिला था, उसके बावजूद भी पत्नी का 125 का जो maintenance का केस था उसको एक्सेप्ट कर लिया गया। अब पत्नी, अब पति ने हाई कोर्ट में रिवीजन इसके खिलाफ डाली जो कि वहां से डिसमिस कर दी गई। अब दोस्तों वो आया माननीय सुप्रीम कोर्ट में और माननीय सुप्रीम कोर्ट में 125(4 का हवाला दिया। दोस्तों 125(4 जैसा कि आप जानते हैं ये कहता है कि यदि आपकी पत्नी एडल्ट्री में रह रही है तो आपको maintenance देने की आवश्यकता नहीं है, या फिर अगर आप ये साबित कर देते हैं कि पत्नी खुद से घर छोड़ के गई है, खुद से आपके साथ नहीं रहना चाहती है, विदाउट एनी रीजन अपने मायके में रह रही है, तो ऐसे केस में भी आपको maintenance नहीं देना पड़ेगा। अब पति के वकील ने कहा कि पति और पत्नी के बीच में से जब सब कुछ खत्म हो चुका है तो किसी भी प्रकार के ऑब्लिगेशंस या रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी शेष नहीं रह जाती हैं। जब उसे डिसर्शन के बेस पर divorce की डिग्री मिल गई है तो ऐसे में वो maintenance देने के लिए भी बाध्य नहीं है, और चूंकि दोनों का अब divorce हो चुका है तो ऐसे में भी अब उसका maintenance का राइट नहीं है। अब कोर्ट ने दोस्तों यहाँ पे ये कहा कि भाई पत्नी का maintenance का राइट तो है, केवल 125 चार के जो शर्तें हैं उसको छोड़ करके पत्नी का maintenance का राइट है जब तक कि वो दूसरी शादी ना कर ले। दूसरा, यदि पत्नी को divorce दे दिया जाता है तो वो डाइवोर्स्ड वुमेन जो होती है उसको भी maintenance का राइट होता है, क्योंकि उसकी स्थिति जो है वो और खराब हो जाती है। अब इतने के बाद फिर पति के जो वकील साहब थे वो इस बात पे आए कि जब हमने divorce का केस डाला था उसके दौरान ही उसने maintenance का केस डाला था, तो जो divorce की डिक्री है उससे पहले हम maintenance के लिए बाध्य नहीं। तो कोर्ट ने कहा ठीक है, ये बात आपकी मानी जा सकती है, लेकिन फिलहाल मुझे ऐसा नहीं लगता कि ऑर्डर में किसी भी प्रकार से इंटरफेयर किया जाना चाहिए। और जो पति की तरफ से ये एसएलपी थी, स्पेशल लीव पिटीशन, इसको डिसमिस कर दिया गया। तो दोस्तों ये पूरा जजमेंट है और इस जजमेंट की कॉपी मैं आप लोगों की हेल्प के लिए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वहां जाके आप इस जजमेंट को पढ़ सकते हैं, कॉपी और डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.